गुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, दासी भगत नामदेव जी की कहानी सुन रही थी। एक बार भगत नामदेव जी तीर्थ यात्रा करते करते पंढरपुर पहुँचे। उस समय मंदिर में आरती हो रही थी। वहाँ पर भगत नामदेव जी छैणों की जगह जूती निकालकर खड़काने लग गए। जब पंडितों ने भगत नामदेव जी को ऐसे करते हुए देखा तो पंडितों ने धक्के मारकर भगत नामदेव जी को मंदिर से बाहर निकाल दिया। भगत नामदेव जी मंदिर के पीछे बैठकर रोने लग गए। भगवान जी ने मंदिर को अपने कंधे पर उठाकर भगत नामदेव जी की तरफ मंदिर का मुख कर दिया। भगत नामदेव जी को बहुत अहंकार हो गया कि मेरे जैसा भगत तो कोई हो ही नहीं सकता। एक दिन भगत नामदेव जी ने भगवान से कहा कि मेरे से बड़ा भी कोई आपका भगत है। भगवान जी ने भगत नामदेव जी का दिल रखने के लिए दो बार तो कहा कि तेरे से ज़्यादा प्यारा मुझे और कोई भगत नहीं है। जब तीसरी बार पूछा तो भगवान जी ने भगत नामदेव जी का अहंकार तोड़ने के लिए कहा, तेरे से ज़्यादा मुझे रांका बांका दोनों भगत प्यारे हैं। तुझे तो मैं कभी-कभी दर्शन देता हूँ, पर रांका बांका के घर में तो मैं दिन रात रहता हूँ। यह बात सुनकर भगत नामदेव जी रांका बांका के घर चले गए। वहाँ पर देखा एक झोपड़ी बनी हुई है, एक चारपाई पड़ी है। बहुत ही गरीबी वाली अवस्था नजर आती देखकर भगत नामदेव जी ने किसी से पूछा, रांका बांका का घर कौन सा है? क्योंकि भगत नामदेव जी को लग रहा था कि इतना ये गरीबी वाली इतनी अवस्था है तो यहाँ भगवान तो नहीं रहते होंगे, ये तो किसी और का घर होगा। जब किसी से पूछा कि रांका बांका का घर कहाँ है, तो एक कुंवारी लड़की उस घर के अंदर बैठी हुई थी झोपड़ी में, तो उसने वो हल्दी पीस रही थी। उस लड़की ने कहा, रांका बांका का घर तो यही है। भगत नामदेव जी उस घर के अंदर चले गए और उस लड़की से पूछा, भगवान जी दिन रात यहीं रहते हैं? उस लड़की ने कहा, जी हाँ, भगवान जी दिन रात यहीं रहते हैं। भगत नामदेव जी ने पूछा, भगवान जी अब कहाँ हैं? लड़की ने कहा, अभी तो भगवान जी बाहर गए हुए हैं, थोड़ी देर तक आ जाएंगे। फिर भगत नामदेव जी ने पूछा, रांका बांका कहाँ गए हुए हैं? लड़की ने कहा, जीविका के लिए लकड़ियाँ लेने गए हुए हैं। भगत नामदेव जी ने उस लड़की से पूछा कि तुम ये क्या कर रही हो, ये हल्दी तुम क्या कर रही हो? उस लड़की ने कहा कि मैं हल्दी पीस रही हूँ। तो भगत नामदेव जी ने कहा, ये हल्दी किस लिए, ये हल्दी क्यों पीस रही हो? लड़की ने कहा कि भगवान जी के कंधे पर चोट लग गई है, इसलिए उनको हल्दी का लेप लगाना है, इसलिए मैं भगवान जी के लिए हल्दी पीस रही हूँ। तो भगत नामदेव जी ने कहा कि भगवान जी को क्या हुआ है? तो उस लड़की ने कहा कि एक भगत नामदेव है, उसके लिए भगवान जी ने अपने कंधे पर मंदिर को उठाया। उस भगत नामदेव जी को मंदिर से निकाल दिया गया था, पंडितों ने धक्के मारकर बाहर निकाल दिया था, क्योंकि भगत नामदेव जी जैनों की जगह जूती खड़काने लग गए थे। तो पंडितों को गुस्सा आ गया और पंडितों ने धक्के मारकर भगत नामदेव को मंदिर से बाहर निकाल दिया था और भगत नामदेव मंदिर के बाहर पीछे बैठकर रोने लग गए। तो भगवान जी ने कहा कि मेरे भगत के साथ ऐसा क्यों हुआ है? तो भगत भगवान जी ने अपने कंधे पर मंदिर को उठाया और भगत नामदेव जी की तरफ मुख कर दिया। लेकिन भगत नामदेव जी के अंदर तो बहुत ही हंकार आ गया था कि मेरे से बड़ा तो कोई भगत हो नहीं सकता। भगवान जी को बहुत ही दुख हुआ इस बात का और भगवान जी ने जब मंदिर उठाया, अपने भगत के लिए इतना कष्ट सहन किया, तो भगवान जी के कंधे पर इतनी चोट आ गई कि भगवान जी सारी रात सो भी नहीं पाए। और हमने सारी रात भगवान जी के कंधे पर लेप भी किया, लेकिन अभी भी उनको बहुत दर्द हो रही है। और आज भी रात को भगवान जी के कंधे पर ये हल्दी पीसकर इसका लेप लगाएंगे और भगवान जी का, जिससे कि दर्द दूर हो जाए, दर्द ठीक हो जाए। तो भगत नामदेव जी को बहुत ही अपने आप पर ग्लानि हुई, नफरत हुई कि मैं भगवान जी के आगे कैसे कर रहा था, भगवान जी ने मेरे लिए इतना कष्ट उठाया और मेरे मन में इतना अहंकार आ गया कि मेरे से बड़ा कोई भगत हो नहीं सकता। तो आगे से आगे से।
मेरे से बड़े भगत तो ये रांका बांका हैं। तो इतने में भगवान जी भी उनके रांका बांका के घर में आ गए। तो भगवान जी को देखकर भगत नामदेव जी चरणों में गिर गए और कहने लगे कि मुझे माफ़ कर देना, मैं तो अपने आप को आपका बहुत बड़ा भगत समझता था, मेरे मन में बहुत अहंकार आ गया था, लेकिन मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, मैं तो आपके चरणों की धूली भी नहीं हूँ, मेरे से तो ये महान संत हैं, ये रांका बांका कितने बड़े आपके भगत हैं, तो आप इनको इनकी गरीबी दूर क्यों नहीं कर देते, ऐसे भगत को आप माया देकर अमीर क्यों नहीं कर देते। भगवान जी ने कहा, मैं तो माया देता हूँ, पर ये भगत माया लेते ही नहीं, ये माया को भक्ति में रुकावट समझते हैं। मैं तो बहुत बार इनको माया दे चुका हूँ, लेकिन कह भी चुका हूँ कि माया ले लो, पर ये कहते हैं कि हमने माया नहीं लेनी। यह रोने लग जाते हैं, खाना पीना भी छोड़ देते हैं। भगत नामदेव जी ने भगवान जी को कहा कि आप मेरे सामने माया दो, मैं देखता हूँ वो कैसे रोते हैं। भगवान जी ने कहा कि जब वो रोएंगे तो इस दोष के अपराधी तुम ही होंगे। भगत नामदेव जी ने कहा, ठीक है, हाँ जी भगवान जी, मैं ही इस दोष का अपराधी होऊंगा। भगवान जी ने भगत नामदेव जी को एक हीरे की थैली दी और कहा कि रांका बांका आ रहे हैं, लकड़ियां लेकर उनके रास्ते में ये हीरों की थैली रख देना। और भगत नामदेव जी ने ऐसा ही किया। जब रांका बांका आ रहे थे तो रास्ते में, उनके रास्ते में हीरो हीरों से भरी हुई थैली रख दी और खुद भगवान जी भी और भगत नामदेव जी छुप कर सब कुछ देखने लग गए। आगे आगे रंका आ रहा था, पीछे पीछे बंका आ रहा था। जिस समय रंका ने थैली देखी, रोने लग गया, कहता है हाय नागिन, हाय नागिन, और रोने लग गया। बंके ने जब दूर से देखा कि मेरा भाई रो रहा है तो वह भाग कर गया और कहा कि आप क्यों रो रहे हो। तो आगे से वो रंका कहता है कि भगवान ने हमारे रास्ते में नागिन रखी हुई थी, अभी वो नागिन डंक मारने लगी थी, मुश्किल से बचा हूँ मैं, यहाँ इसलिए रुक गया ताकि मेरे भाई बंका को ये नागिन न खा जाए, इसलिए मैंने कहा यहाँ रुक कर इस पर मिट्टी डाल देता हूँ। यह बात सुनकर बंका भी रोने लगा। रंके ने कहा, भाई बंके तुम क्यों रो रहे हो, तुम्हें तो इस नागिन को तुमने तो इस नागिन को देखा भी नहीं। भगत नामदेव जी और भगवान जी छुप कर यह सब देख रहे थे। तो भगत नामदेव जी भगवान जी से कहते हैं, असली भगत तो रांका बांका ही है, मैं तो अपने आप को बहुत ऊंचा बड़ा भगत मानता था। आपस को जो भला कहावे, सुखमनी साहब में भी लिखा है, आपस को जो भला कहावे किसे भलाई निकट ना आवे। जो इंसान अपने आप को भला कहलवाता है उस इंसान के निकट भलाई नहीं आ सकती। आप, आपस को जो जाने नीचा सो ही गनिए सबसे ऊंचा। जो अपने आप को नम्रता में चलता है, जो अहंकार नहीं करता, नम्रता में चलता है, वही सबसे ऊंचा भगत होता है। और सुखमनी साहब में भी कहा गया है, सरब की रैन जाको मन होए, कहो नानक ताकि निर्मल सोए। पर जिस इंसान का मन सब सबके चरणों की धूली होता है, सतगुरु कहते हैं ऐसे इंसान की सारे संसार में शोभा होती है। जिसके अंतर राज अभिमान, सो नरपाती होवत सुआन। जो जाने मैं जोबनवंत, सो होवत बिष्ठा का जंत। आपस को करमवंत कहावै, जन्म मरै जोन परमावै। धन ब्रह्म का जो करै गुमान, सो मूरख अंधा ज्ञान। कर कृपा जिसके हृदय गरीबी बसावै, नानक इहाँ मुक्त अगे सुख पावै। धनवंता होए कर गर्भावै, तृण समान कछु संग न जावै। बहु लश्कर ऊपर करे आस, पल भीतर जाका होए विनाश। सब ते आप जानै बलवंत, खिन मह होए जाए भस्मंत। किसे ना बधै आप हंकारी, धर्म राय उस करे खुआरी। गुर प्रसाद जाका मिटै अभिमान, सो जन नानक दरगह परवान। संगत जी, सुखमनी साहब में भी हमें समझाया गया है कि जब गुरु की कृपा होती है, अभिमान मिट जाता है, तो तभी कहते हैं कि ऐसे जन का ही लोक सुखी और परलोक सुहेला होता है। और sampuran hardev vani में भी सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने कहा है, राज न मांगा ताज न मांगा ना मांगा संसार है, प्रभु भगत ने प्रभु से मांगा प्रभु को ही हर बार है। जिनकी नज़रों में मोती के मणके धूल समान थे, सदा राम से राम को ही मांगते हनुमान थे। महलों वाली मीरा ने भी गिरधर को ही मांगा था, कुटिया वाली शबरी ने भी रघुवर को ही मांगा था। एक भगत प्रहलाद था जिसने राजा के घर जन्म लिया, मोह नहीं था धन वैभव का, एक हरि का ध्यान किया। भक्ति रस को चखने वाला और न रस अपनाता है, कहे हर देव सिवा ईश्वर के कुछ ना उसको भाता है। हाँ संगत जी, इस शब्द द्वारा भी हमें समझाया गया है कि जिसके मन में भक्ति बस जाती है उसे फिर कुछ भी अच्छा नहीं लगता, वो इसी परमात्मा का ही होकर रहता है। वो ये माया को तो धूल के समान समझता है और मायापति से जुड़कर अपना जीवन सफला कर लेता है। जो सतगुरु का प्यारा भगत होता है वो हमेशा अपने आप को गंवाता है, गिनवाता नहीं है। जैसे हमने अब गुरु वंदना में भी देखा किस तरह हमें एक लघु नाटिका द्वारा दिखाया गया, स्क्रिप्ट द्वारा दिखाया गया कि एक जो संत महात्मा है वो आता है भल्ला साहब के घर में, हमें जैसे दिखाया गया आता है तो वो कहता है कि मेरी मेरी जोड़ों पर भी ड्यूटी लगती है, मेरी कैंटीन में भी लगती है, मेरी प्याऊ पर भी लगती है, मेरी स्टेज पर भी ड्यूटी लगती है। इतनी बड़ी लिस्ट वो दिखा देता है कि मैं ये सेवा करता हूँ, ये सेवा करता हूँ। सेवा तो वो कर रहा है, लेकिन सेवा करके वो गिनवा रहा है। और फिर थोड़ी देर बाद एक और संत महात्मा आता है, जब उसको पूछा जाता है, वो महात्मा कहते कि मैं तो यहाँ घूमने के लिए आया हूँ, यहाँ टूर पर आया हूँ। तो उससे जब वो संत महात्मा वो भल्ला जी पूछते हैं कि आपके कोई सेवा मिली हुई है, और वो होते संयोजक लेवल पे हैं, पर फिर भी वो कहते हैं नहीं मैं तो दास हूँ, मैं तो कोई सेवा करता ही नहीं। जब उनको फ़ोन के थ्रू मैसेज आता है कि यहाँ पर आपके ये महात्मा आए हुए हैं, आप इनका ध्यान रखना और ये इस लेवल पर हैं, तो जब उन्हें पता लगता है कि ये संयोजक लेवल पर हैं, ये इतनी बड़ी सेवा निभा रहे हैं, तो कैसे उनके मन में आता है कि एक महात्मा तो अपनी सेवाएं गिनवा रहा है और दूसरा महात्मा इतनी सेवाएं करने के बावजूद भी कह रहा है कि मैंने तो मैं तो कुछ भी नहीं करता। तो साध संगत जी कहते हैं कि जो भगत होता है, सेवा दोनों महात्मा कर रहे हैं, सेवा वो महात्मा भी कर रहे हैं वो भी, लेकिन एक महात्मा गिनवा रहा है और एक अपने आप को गंवा रहा है। इसलिए sampuran hardev vani में भी सतगुरु बाबा जी ने कहा है कि भगत अपने आप को गिनवाता नहीं है, भगत गंवाता है। इसलिए हम हमेशा सतगुरु माता जी के चरणों से यही मांग मांगते हैं कि सच्चे पातशाह जैसा भी हम सुन रहे हैं इनको हम कर्म रूप में ढालते जाएं और आपके चरणों की धूली बनकर हम अपना जीवन संवारते चले जाएं, लोक सुखी परलोक सुहेला करते चले जाएं। हाँ संगत जी, अगर दासी के मुख से कोई ऊंचा नीचा शब्द निकल गया हो, गलती हो गई हो, तो दासी को क्षमा कर देना। दासी सिमरन कराएगी, आप सभी ने मिलकर साथ देना है।
तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.